Q7, तो 7 है हमारा Q7, 3M-4N, इसकी multiply करनी है, किससे करानी है, 2M-3N से, इससे multiply करानी है, तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यह जो 3M है न, इसको as it is उतार लो, और यह जो पूरा bracket है, इसको इसके बरावर में, ठीक है, अब 3M उतार दिया, बचा क्या, minus का 4N, तो symbol के साथ मैं आप ऐसे उतारो, और इसको just इसके बरावर में, ठीक है, अब देख लिए, इसकी multiply इससे होगी, और इससे होगी, तो पहले हम इसकी multiply इससे कराते हैं, तो 3, 2 जा, 6, और M की multiply M से कराओगे न, तो M की power 2 आजाएगा, फिर इसकी multiply इससे करानी है, तो 3 की 3 से कराएगे, तो क्याएगा, minus का 9, क्यों उत्यों कि यह minus है, 3, 3 जा 9, और M की N से कराओगे, त M N ठीक है इसकी multiply अब इससे करानी है और फिर इसकी इससे करानी है तो पहले हम इसकी इससे कराते है तो 4 to the 8 और वो भी किसका minus का इस minus की वज़े से 8 और N की M से कराओगे तो A B C D में M पहले आता है और N बाद में ठीक है अब इसकी multiply इससे कराओगे तो minus minus plus और 4 रिज़ा 12 और N की N से कराओगे तो N square ठीक है अब देखो 6 M square ऐसे ही और इसको solve कर लो क्यों क्योंकि ये like terms है ये भी M N और ये भी M N तो ये solve हो जाएंगे तो minus minus plus और 8 और 9 17 सिंबल उसका आएगा जो बड़ा हो तो बड़ा कौन है 9 उसके आगे minus है तो minus का और ये ऐसी है जाएगा तो I hope आपको समझ माया होगा ठीक है चलते हैं आप next question पर